हेलो फ्रेंट्स तो आज हम बात करेंगे कि फेक्टर अफेक्टिंग ओन स्प्लीटिंग एनर्जी पर किस किस तरह से फेक्टर अफेक्ट करेंगे इसकी हम लोग आज डिस्कुशन करने वाले हैं सबसे पहला प्यक्टर आएगा वहे जो नेचर और मेटल आएगर यह जो नेचर और मेटलाइब है यह यह श्लिटिंग एनर्जी पर किस तरह से अफेक्ट करता है परस उसमें करिंस को tan ऒरी से लिखनुत होता है से प्रिंसे प्रिंसीपल क्टम नंबर यह किसे कहा जाता है माझ लेजिया कि यह everybody 4D 5D और 6D और बिटल है अब यहां पर आप लोग देख सकते हैं कि यह जो ओर्डर है यह कीस तरह चाहिए यह इंपर प्रिंशिपल कॉंटम नंबर कौन से हैं क्या है मिन्स के आप पेश्चान होंगे कैसे कि इंक्रीज होता जा रहा है तो यह बहुत इजी है यहां पर देख सकते हो यह जो सरकल इंडिकेट है सरकल हम नें इंडिकेट किया है और उसमें जो नंबर है 3 4 5 और 6 यह क्या है यह है यह प्रिंशिपल कॉंटम नंबर है अब यह जब इंक्रीज होते है 3 4 5 & 6 तब कीटिंग एनर्जी पही इंक्रीज होती है मगर क्यों क्यूंकि उसका रिजन यह है कि मान लिजे कि यह metal center है positive charge है यह उसकी orbital है अब यहाँ पर मान लिजे कि यह orbital है 3D, 4D, 5D यह किसकी orbital है यह है metal की orbital अब यह जो है किसकी orbital है यह है ligand की orbital अब इसमें بजी अप्छे susceptible होगा क्या यह मैं जो ligand की orbital में जो electron होंगे और ये जो मेठल की ऑर्बितल में ईलेक्ट्रन होंगे हैं उसके अपस मैं रिपल्जन होगा क्या होगा है और उसको इंट्रेक्ट्शन भी गोल सकते हो अब यहां पर आप गोर से देखोंगे तो यह जब 6D और बीटल के इलेक्ट्रोन होंगे उसमें रिपल्जन ज्यादा होगा मेंस कि 6D और बीटल है और लिगेन और बीटल से बहुत करीब है और उसकी कंपेरिशन 5D में उससे भी लेस होगा और 4D में से भी लेस और 3D में सबसे काम होगा इसी वज़से जो अमने वो ओडर दिया था पहली स्लाइड में वो इस तरह सा होता है क्योंकि जब प्रिंसिपल कॉंटम नंबर जब इंक्रीज करेगा तभी स्प्रिटिंग एनरजी भी इंक्रीज करेगे क्युंकि देटू इंटरक्ष्न बीटविन आयर स्प्रिट इंटरक्ष्न बीटविन अयर पुंटम नंबर पोजेसिंग ओर्भीटल वीद लिगयन ओर्भीट पर दूसरा दूसरा भी है कि पर वैन लोग एक्सामपल देख लेते हैं इस भाएं लेजिये कि यहां पर यह 3 कंपलेक्स हैं अभी यहां पर गोर से देखोंगे तो 3 कंपलेक्स में में धैs है और उसका जो लियकेंड है वह पी सेम है तीनों ही तीनों और उसकी ऑक्टिडेशन टेट भी सेम है सिर्फ डिपरंस इतना है कि यह जो है मेटल आइन ही डिपरंट है मिंस कि यहां पर जो कोबाल्ड का कॉम्प्लेक्स है यह वाला वो उसकी एलक्टो ने कॉम्फिग्रेशन के सी होगी उसमें 3D6 और यह रह उसका प्रिंशिपल कॉंटम नंबर इंक्रीज होता जा रहा है क्या होता जा रहा है प्रिंशिपल कॉंटम नंबर इंक्रीज होता जा रहा है तो भी स्प्रिटिंग एनर्जी भी आयर होती जाएगी यहां पर देख सकते हैं कोबाल्ड कॉम्प्लेक्स की कितनी है 23,000 सेंट तर्टीफोर इरिडियम की सब से ज्यादा क्योंकि उसमें प्रिंसिपल पॉंटम नंबर में 5D और्बीटल हो फाइव है मेंस कि यह टिगें और्बीटल से बहुत करीब होती है प्रिंसिपल पॉंटम नंबर की अब यहां पर आएगा ऑक्सिडेशन स्टेट ओप मेटल आइन किया होगा इंक्रीज होगा तब क्या होगा पीटिंग एंडर्जी भी इंक्रीज होती जाहीगी क्यों क्यों कि मान लीजिये कि यह कोई मेटल आइन है और उसके सराउंडिंग है यह लिगयन है और लिगयन की कोर्बी सोल भी खोता है यहां पर हमने की इन्में एकश Tap अब यहां पर होगा यह जो क्यों यहूलेट बोंग धूर्ड से मेटल आएन के लिगेन के इलेक्ट्रोन जो भी होंगे और मेटल में क्या होगा पोजिटिव चाहिए अब यह जो पोजिटिव चाहिए इंक्रीज होगा तब क्या होगा यहां पर यह जो इलेक्ट्रोन पे कुन सा चार्ज होता है नेगेटिव चार्ज तो यह यहां पर मेंज कि अट्रेक्टिव फॉर्स लगएगा गेंच लिगेंट का फूल होंगे यह चार ऑफ ऐर यह इए वफ उत्रेक्टिव फॉर्स इंडिकेट कर रहे हैं इसकी वज़े से होगा क्या attraction होगा मेटल और लिगेंड इलेक्ट्रोन के बीच में जब मेटल का चार्ट जब इनक्रे होगा तब यह तो सीधी सी बात है तो अब होगा क्या यही मेटल सेंटर है मान लीजिए यह है मेटल की ओर्बिटल मानले यह 3D orbital है अब होगा कि यह जो 3D orbital में जो इलेक्ट्रोन होंगे और यह जो लिगेन के इलेक्ट्रोन होंगे उसके बीच में क्या होगा अब यह जो इलेक्ट्रोन होंगा लिगेन का वह इस तरफ मूँ करेंगे और यह जब 3D एलेक्ट्रोन के एलेक्ट्रोन, 3D ओर्बिटल के एलेक्ट्रोन होगे, वह उसकी बीच में और यह जो इलेक्ट्रोन है, उसकी बीच में बहुत करिब आ जाएंगे, और उसके बीच में हम इंट्रेक्शन होगा, बहुत ज्यादा, और यह फिनोमेना कब सामप्ल हम लोग देख सकते हैं कि यह जो है दूनों कूंप्लेक्स है दूनों कॉंप्लेक्स टी ओक्सीडेशन स्टेरिक टिया है mostrar चेंजिस कि यह है यही यह फिकि हाईयर होगी कंपिरिजन टूजीस कॉंप्लेक्स तो यह थी ओक्सिडेशन ट्रेट के बारे में बात की ओक्सिडेशन ट्रेट इंक्रीज और डिक्रीज होने से स्टिंग इनजी पर क्या फेक होता है अब अब यहां पर क्या होगा ओक्सिडेशन ट्रेट क्या होगी तो यहां पर होका क्या कि जब इलेक्ट्रों जिसमें दो मेटल आयन है मान लीजी उसमें चार्ज भी सेम है तो detź perfectly energy लार्जर होगी किसकी कमपेरीजन में जो मेटल होगा पर दी इलेक्ट्रों जिसमें लेस होगा दो मेटल हैं है ऑक्सिडेशन ट्रेट भी सेम है और उन दोनों में से किसकी एक्सिडेशन ट्रेट आइर होगी जिसमें दी इलेक्तूर्ट्र trembling लेस होगा उसकी splitting energy higher होगी क्यों क्योंकि for example हम लोग पहले डिसकर करने हैं यह दोनों complex है यह दोनों की oxidation कोबल की electron अतना क्या है 3D74S2 बट इसको अले complex में उसकी oxidation state कितली थी plus 2 तो उसकी oxidation state plus 2 होने के वज़े से उसकी electron अतना क्या होगी 3D7 NIT 3D8 देख सकते हैं यह complex की electron configuration है अब यहाँ पर होगा क्या उसका reason यह है कि मान लीजिए यह cobald complex का nucleus है छे के छे लिगेन अटेच है यहाँ पर सभी लिगेन के पास electron तो होता ही है यह देख सकते हैं यह cobald की electronic configuration कितने थे 7 तो यह one यह two और यह three four five six and seven अब यह दोनों लिगेन के बाकी देख है यह one यहाँ पर और यह one यहाँ यहाँ पर यहाँ पर किया है दी सेवन सिस्टम है और यह यह एननाई के complex में डी एट सिस्टम है वह आप लोग electronic configuration नहीं बताई वैसा ही है अब होगा किया यहाँ पर one additional electron ज्यादा है comparison to this one तो अब कोबल के complex में जितना charge satisfaction होगा यह जो कोबल प्लस टू का 7 electron सिस्टम में उससे कम यहाँ पर nickel का जो charge है वह कम हो जाएगा क्यूंकि one electron कोबल के nucleus से comparison में ज्यादा है इसी वज़े से यह जो एननाई का charge हो slightly decrease हो जाता है comparison to this cobalt nucleus तो इसी वज़े से यहाँ पर splitting energy कम होती है और कोबल के splitting energy higher होती है क्यूं क्यूंकि one additional electron इननाई के complex में होता है तो इसी वज़े से उसके charge है वो one slightly decrease होता है और कोबल का decrease नहीं होता है इसी वज़े से slightly decrease होनी के वज़े से वह splitting energy कम हो जाती है अब हम बात करते है nature of ligand की तो nature of ligand में spectrochemical series जो strong fill ligand होंगे उसकी splitting energy higher होगी क्यूं क्यूंकि जो strong fill ligand होते हैं वो good sigma donor capacity possess करते हैं इसी वज़े से interaction ज्यादा होता है sigma troms fill ligand में और metal iron के बीज में interaction बहुत ज्यादा होता है इसी वज़े से splitting energy बढ़ जाती है अब आएगा कि geometry of complexes मान लीजिए यह delta sp means clear planar complexes यह delta 0 means octidal complexes और यह delta t means tetraidal complex यह सभी complex की splitting energy दी गई है तो यहां पर 1.3 delta हो means कि 1.3 जितनी splitting energy delta sp के comparison में इसनी ज्यादा है और इसी वज़े से यह सभी order आएंगे delta t के comparison में यह delta o कितना होगा 0.45 delta o यानि कि 0.45 times delta o ज्यादा है comparison to delta t और यह तो delta o delta o ही आएगा अब यह order क्यों आया क्योंकि octidal complex होगा उसमे six pair of ligand होंगे ओके और tetraidal complex होगा उसमे four pair of ligand होंगे means क्या वो ligand जो होगा वो four pair of electron donate करेगा octidal complex में six pair of electron donate करेगे जब होगा क्या octidal complex में six ligand है comparison to tetraidal तो six ligand का interaction ज्यादा होता है comparison to tetraidal complex यह बात थी factor affecting के कुण splitting energy पे कुण तरह से factor affect करते हैं क्यूं करते हैं उसके example भी हमने देखे अब नेक्स वीडियो में हम लोग बात करेंगे symmetrical and asymmetrical filling of electron in d orbital यह वीडियो जोन टेलर इफ्यक को समधने के लिए बहुत important है symmetrical और asymmetrical filling of electron के किस orbital में symmetrical filling होगी electron की और किस वाली में यही बात हम लोग जोन टेलर इफ्यक को समधने के लिए यह अलग से वीडियो हम लोग डालेंगे so thank you for watching this video